दोस्तो आपके घरों के बगल में या आपने कहीं भी बाजारों में या गाओं में मुबाल टावर लगे होंगे और मुबाल टावरों पे लंबे लंबे या गोल गोल कुछ यंत्र से लगे देखे होंगे लेकिन आप सोचते होगे एक क्या है जैसे कि कोई बैंड बजाता है उस जैसे गोल गोल परकार के भी बैंड से लगे रहते हैं और लंबे लंबे भी लगे रहते हैं तो दोस्तो एक क्या होते हैं इस मोबाल पर टावर पर क्यों लगा जाते हैं आज की इस वीडियो में हम आपके सारे डाउट के लिए कर देंगे तो दोस्तो चैनल पर पहली बा वो बेंट बजाते हैं उस जैसे या थोड़े लंबे-लंबे आपने टावरों पर यह अंत्र लगे देखे होंगे लेकिन आप सोचते होंगे एक क्या है तो दोस्तों वो होते हैं माध्यम होते हैं दोस्तों जैसे ही आप किसी को फॉन लगाते हो तो आपकी कॉल की जो तरंग जाती है वो सबसे पहले रिसीवर के पास जाती है बहाँ पर आपकी कॉल को गरन किया जाता है रिसीवर तक पहुंचती है उसके बाद आपकी कॉल को कंटक्ट करा कनवर्स किया जाता है और आप जो बोलते हो जो आपकी सरबत रंग होती है वो भी माइक्रो बेब तरंगों के द्वारा माइक्रो बेब तरंगों के द्वारा आपकी बातों को रिसीबर के द्वारा भीजा जाता है उसके बाद जिसको कॉल किया उसके उसके पास ट्रांसपर किया जाता है तो दोस्तो जो मुबाइलों के टावरों पर लगा जाते हैं वो रिसीबर लगा जाते हैं अगर उनको निकाल दिया जाए या उनका यूजबंद कर दिया जाए तो दोस्तो आपकी बात भी नहीं हो पाईगी किसी से जो मुबाल में बात होती है एक दूसरे से वो उन्हीं रिसीवरों के दौरा होई जाती है दोस्तो वो रिसीवर आपकी कॉल को गिरहर करते हैं आपकी जो बोलते हो आपकी जो तरंग जाती है मोबाल से उसको वो कैच करते हैं फिर उसके बाद उसको दूसरे बैक्ति के पास ट्रांसपर करते हैं तो दोस्तो इसलिए लगाए जाते हैं यह यंत्र मुबाइलों के टावरों पर इसलिए दोस्तो टावरों को उंचा बनाया जाता है अगर आप किसी पहाड़ी इलाके में हो तो आपकी टावर पहाड़ी की उस साइट कम आने लगते हैं क्योंकि आप पहाड़ी के पीछे बार आए हो तो चैनल को सस्क्राइब करना थैंक्यू दोस्तों